वर्णिवे सरमनिय दर्ष्यनम् मन्दहा सरुचिराननाम् भुजम् पूजेतं सुरनरोत्तमेर्मुदा धर्मनंदनमहं विचिंत ये उमवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमह श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमह स्री गुरुचरण कमले भ्यो नमो नमह बोलो स्री स्वामिनारयन भगवाननी स्री हरी कृष्यन महराजनी जै कथा सांभडनारा बधाज भगतों ने खूब हेत थी जै स्री स्वामिनारयन श्री हरी चरित रामरुच सागर पूर चोथु तरंग अड़तालिस्मु चालु प्रसंग भगवान श्री हरी बोटादमा बिराजमान छे अमिर खाचर स्वमला खाचर जिवा सुर्यवन सीक्षत्री भगतों भावने प्रेम छे भगादोसी एपन भावती सेवमा उबा छे भगादोसीना पिता बाई चंद भाई सत्संग मा अती भावती सहज रिते जुडाया छे अने संतोय किर्तन भगती छेडी छे छत्रिस प्रकार ना वाजिंत्रों वागी रिया छे महराज एतला बधा राजी थया महराज वारी गया भगवान श्रीहरीने किर्तन भगती अती सहज प्रिय हती कोई प्रेम थी पुर्षतम नारण ने पुकारी ने गाता होई ने त्यारे भगवान श्रीहरी ना गुनावने माफ करी एनी भक्ति उपर वारी जता अनेक प्रकार नो राजी पो वर्सावता आ जोई ने बिजा संतों ने पणेम थयू आपडे पन संगीत सिखी महराज राजी थाई भावना चोक्कस सारी जी पन तेम छता ठाकुर्जी दरेक ने अलग-अलग सकती आपी होई दादा कयो हतुने में गायन सिखवा माटे गावानू सिखवा माटे गलूपन जोई ने संतों जारे बदा न सिखी सक्या त्यारे भगवान स्रीहरी ए संतों ने संबोधी ने कही रईया छे संतों आ बधुक करी ने सास्त्रनों अभ्यास करो संगीत विद्या सिखो आ सिखी ने आ करी ने करवा जेवू सूँँचे धर्म भक्ति ग्नान ने वैराग्य आने द्रढ करवा बधानू मूल तो आ छे आ मूल नथी धर्म भक्ति ग्नान वैराग्य काचा छे अने गम्मे एकलू तमे करशो ने एक कोई काम नू नथी अने एकपण विद्या एकपण कला एकपण आवडत नथी पण आ धर्म भक्ति रूपी मूल जो मजबूत छे द्रढ छे तो एकली वाद नक्की छे के बद्धू थसे अमारो द्रढ सिद्धान्त छे महराज इम कहे छे जेना आत्मा मूल होई ने येने फ़ल फुलतो मलवाना आज आ धर्म भक्ति रूपी आ मूल छे ये मारो द्रढ सिद्धान्त छे पथी महराज वाद करे छे सू करे छे जो जो हमारी करत सेवा ताकू ग्रहन करत तत खेवा मूल द्रढ करावन हीता ताहीत हम करत बहुं प्रेता आ बद्धू अमें विच्रण करिये छिए कोईनी सेवाने स्विकारिये छिए आ बद्धू करिये छिए आने आ मूल धर्म भक्ति ग्नानने वैराग्यने द्रढ करावाने माटे कोईने धर्मना मार्गे चड़ाविये कोईने प्रभुमा प्रेम कराविये कोईने समझन आपी ग्नान कराविये कोईने जगतमा वधूपडती आसकती होई इने ए आसकती माधी खेची अने भगवान मा जोडिये आमें आ करिये छी आपड़े एकान तीकनू प्रेजेंटेशन बताईव होतु तमें बधाई जोईव होतु घणाबदा भग्तों नी इच्छा छे प्रेजेंटेशन स्वम एकवार अमारे दही गईूँछे आपड़े अमुक सनिवारनी सभाव ओनलेन मुकता नथी एक दिवस चोकस लेशू अत्ती समझवा जिविया बाबत छे महरादनू प्रागट्य एना माटेज थयूँछे अनंत सास्त्रों वाच्या पछे भगवान स्वामिनारण नो धदैनो सिद्धान्त एतलोज छे धर्म भग्तिक ग्नान ने वईराग्य जहमा छे एकांतिक छे अन एवो जे एकांतिक छे कि अक्सरदामनी सभामा बेश्वा माते लायक छे आना थी विशेश महरादनू भीजो सिद्धान्त न थी चोक्कस पेलू प्रेजेंटेशन आपने आउती कालेज लेशू अजी मंदीर मा बीजा चार प्रेजेंटेशन बागी छे धर्मभक्ति ग्नान वैराज्यना इतो ठाकोरजीनी इच्छासे त्यारे पूरा थसे समझवानू छे दादा बोलाई छे आजे कि आ एकांतिक भगत पन सुँ एकांतिक एतले कोईने खबर नथी काले थोड़ा आपणे उंडा उतरीशू एकांतिक धर्मविशे महराज्य नी ए रुची ए सिध्धान एने समझी सु प्रेजेंटेशन द्वारा आव आजे आपणे आ कथा सरूर आखिये खावत पेवत ओढ़त जेता कोई जमवानू लावे अमे जमिये छी ओढ़वानू लावे अमे ओढ़िये छी बोलो तमड काना करणी बाय गागरों पे रहो तो महराज्य है गागरों पे रहो विचारो खावत पीवत ओढ़त जेता मुलही द्रढ़ करावन हेता ठोर ठोर सोभाहि अनंता जिहां जात तिहां रहत करंता अमे गम्मे तिहां जेये छी असोभाहो थाई छे असजावड थाई छे अससनगार थई रयो छे आ बदूत अमने गमे छे इतला माटे करो छो पन अमारू गम तुसु छे दादा मने तो कोई धर्मना मारगे चाले ए गमे कोई भक्तिना मार्गे चाले एगमे आहा केवी सरस वाद छिया गणी वार अमे नियम प्रक्रण फेरविये छिए तेपन मुलभुद गुणने द्रड करवा माटे करिये छिए संतो ना प्रक्रणों एक सोने चवूद वार महराजे चेंज करिया कितली वार? एक सोने चवूद वार स्रिजी महराजे संतो ना प्रक्रण चेंज करिया प्रक्रण सरू करे आवती कालती संतो तमारे हरी भगतनु जे गाम होयने एक गम्मा नहीं जेवानू जे गम्मा कोई हरी भगतना होय केवु गाम होई त्यात तमारे सत्संकरावा जेवानू आउँ प्रक्रण। अने ये महराद ने तो धन्यवाद छे पने भगवान स्वामी नर्याने ना साध्वों ने करोडवार धन्यवाद छे के भगवानने आकरी कसोटी मा थी आर पार उत्री गया है। दादा आउँ प्रक्रण ह। केवु प्रक्रण। हरी भगतन गम्मानी जवन। आपने क्या जिए बोलो। अजे वैनू घर क्या आचे गोतियक ना गोतिय है। आउँ प्रक्रण महाराज चलावेलू बीजे दिवी संतो आवे महाराज के अवे प्रक्रण नवू करियेची सु तमारे संतो नवा पांच जिवने वर्तमान धरावा अने त्यार पच्छी अन जडलेवा आवे दरोज नवा पांच क्यां थी गोतवा अम्या बदू करियेची आना माटे करियेची केना माटे धर्म भक्ती ग्नान ने वहिराज्य क्यारेक राज महल मा रहियेची क्यारेक वनमा रहियेची क्यारेक रस्दार भोजन लईएची क्यारेक तिने छोडावियेची पण ये बद्धू आ मूल गुणों नी द्रढता माते है। सांबल जो, सांबल जो हां। अजेबै अध्भूत वाद चाले छे, अध्भूत। मुट्टा भागना दुनियाना मानसो जे भूल करे छे, या भूल छे। बद्धाने केरी गमे छे, फ़ल गमे छे, मूल कोईने गमता नथी। मूल उपर एसीड नाखे छेन, फ़ल उपर पानी नाखे छे। तो परिणाम स्वाववानू, फ़ल जतूरेवानू, माथू कापवानून पागडी पेरावानू, पागडी मुक्से क्या। क्या मुक्से, गुजराती कहवत्तो जोतमे। मर्गीनी वाद छेने, सोनानू इंडू दरोज आपती। ते बापा तो डाया हता पन, दिकरो महामू रख, दिकरानेम्ती दरोज सोनानू इंडू आपे है। ये के कापे, ये महूं बेडो पार्थाय ना करता आपड़े है। बोलो। मर्गीन मारी नाखेत इंडू मले, के मल तो ये बन थे जै। आपकेहवत कितलू बधू समझावी जै। कितलू बधू। गणी वार आपड़े अतली मोटी मुर्खामी करिये छे। जे मूल छे, जे फड़ने जनमा आपनारू तत्वा छे। ये ने आपणे छोड़ी दिये छे। कवचुने, सुख गमेचे बद्धाने, पर सुख जेनाती मलेचे मूल छे धर्म, ये कोईने गमतो न थी। गमेचे अधर्म, तेनू फड़ सुमडवानू दादा, दुख ज, समझो छन तमे। जहू छे गोवा, आने चड़ी गया गोध्रानी गाडी मा, तो सुमाववानू, गोध्रा जाववानू, गोवा केमपों चाए। एक्केक महराज निवातो जुओ, अमें मोटा-मोटा राजावो सन्मान करे, अनेक रिते गणी भारे पुजाकरीने भेटर पन करे, केतला तो पोताना राजपाट पन देवा मंडे, ए बद्धानों अमें त्याग करियो छे, ते पन, आ मोळ गुणोंनी द्रडता माते ज, च्रीजी महराज ये अक्खु पोतानों जीवन आनि इंदर आवरी लीधू, मोटा राजावो ये मारा सन्मान करे, अमने बोव मोटी भेटो आपी, ये बद्धों में छोड़ी जीदू, अमें राजाना महल मा न रया, वडुद्राना गयकवाड सरकारे प्रार्थना करी मह ये ही भुवन संपती तुम्हारी, महराज आ राज्य महल तमने आपू, नित्य निवासकरीने आ लक्ष्मी विलास पेलेसमा पर हो, अमने सत्चन नों सुखापो, अमें नरया, अमें छोड़ी दिदू, सा माटे, एतला माटे अमें कोईना राज्य, रजवाडा करवा नोत अमें आ प्रुथ्वी उपर प्रगट थया छिये, एकांतिक धर्मनी स्थापना माटे, एतला माटे आ बद्धू में छोड़ीू, किवी वाद चे जो, अमें एक सुन्दर दासनू पद, सवया, सिखी राक्यू छे, तेमा जे कहियू छे, तेनों में द्रध विचार करियो, अमें जे उपर मुलगुण नी दढ़ता कही, तेमने कहियू छे, महराजें कहे बस अमें आ बद्धू, कोई सुन्दर दासनू पद छे, सवयो, अवे एक पद मलतू न थी, कोई नितपास करी, पना पने, कोई भगतो सांबल नारा होय न, कोईने मली जाय तो मने मुकल जो, आ सवयो एक पद नी रचना छे, जेम चोपाई छे, जेम दोहा छे, येम उत्तरभारतना सारा कवी, सारा भगतो थया, येमने सवया नी रचना करी छे, बहु मारमिक पद होय थोडू, समझवा जेवू, आपड़ा ब्रह्मानन सविना छंद छेने, स्वामी केवासर छंद लखेया छे, काले अपणी लिदो तोने, गीत पढ़यो, जगरीत पढ़यो, नुप्नीत पढ़यो, तना रंगचठियो है, भास पढ़यो, अनुप्राश पढ़यो, रसरासर न्याय प्रकास द्रढयो है, केद पढ़यो बहु, भेद पढ़यो, सब वेद पढ़यो, अतिमान बढ़यो है, ब्रह्म मुनी घन स्यामको नामको जोन पढ़यो, तो कछून पढ़यो है। केवी सरस्वात छे मूल नथी तो फड़नों महिमाद नथी प्रान नथी तो सरीरनों महिमा खरो साहित्यम एक सरस्वात आवे छे आद दुनियाना दरेक वस्तुनों एक प्रान तत्व छे दरेक वस्तुनू ए प्रान तत्व जो होई तोजेनी मिठास एनो महिमा श्याक गम्मेतलू सारू बने गम्मेतलू सारू बने बद्धा मसाला अधळक नाथ्या होई जम्वा बेसे सुगंधे वियावती होई स्वर्गना देव ललचायावे पड़ मोधामा कोड़ियो मुकेन खबर पड़े के लवण, व्यंजन, मिठुद नसी नाख्यू तो मिठाविनानू स्याक एनो महिमा खरो बद्धू भुलाई जये चाले निठू कंपल सरी जे तमने अमेरिकाना विजा मली जये गाम आखू राजी थाई बसो भरिन लोकोई वड़ावा आवे गुणो कोथला भरा एकला हार तोरा स्वागत तमारू करे 15-12 तमी एक्स्ट्रा करली धी होई एकली तयारी करिन तमी निकलो बद्धी तयारी थैन प्लेन मा जवा निकलोन खबर पड़े पास्पोर्ट भुलाई गयो कोई काका अपन ने प्लेन मा बेहवा दे पूछो मारा आखा गामना मानसोने बद्धु मारी पहेकाल मली जासे टिकीट नावे तो चाली जा एक बार पास्पोर्ट वगर यात्रा थाई दाजा मिठा वगर नू स्याक कामनू खरू एक बहे बहुत सरस्ला का आमनी आक सारी छे आमनो हाच सारो पग सारो छे बराबर पन रदय बन कामनू खरू इम जीवन मापन जयरे मूल थी मानस छुटो पड़े ने काले में कई हो तुने ट्री इस ग्रीन ट्री इस ग्रोविंग बिकोज इस रूट्स आर कनेक्टेड विग दे सोईल ये मूल छुटा पड़ी जाई एनो ग्रोथ अटकी जसे एनी ग्रीनरी खलास थाई जसे औने रुक्सपन खलास थाई जसे कारण के बद्धानो आधार कोण छे कौंची बद्धानों बद्धानों आधार इनमोल Quinnree साथ जिट आपणी जातने मूँछिए आपणी आमने मूँछिए कोई जगेए जुडे घ्रा आपणी जातने पुछिए आपणे है क्या रेत अपास करूँकि क्या आपणी मूँड सूचिए गीत पढ़ियो साराम सारु संगीत गातो होई जगरीत पढ़ियो जगतमा केवी केवी रीत बद्धियने खबर होई नुरुपन नीत पढ़ियो राजनिती जानतो होई तन रंग चड़ियो है लालतमेटा जेवो थे कोई वाबदु सिखी सिखी साहिब साहिब वाह वाहततु होई भास पढ़ियो संस्कुरुत नो ग्रंद छे अनु प्रास पढ़ियो अलंकार सास्त्र रस रासरू न्याय प्रकास द्रढ़ियो है प्रास्त्रों छे केद पढ़ियो एतले के न्याय सास्त्र भणियो होई कोने के वो दंड आपको न्याई सास्त्रमा माहित बहु एक्सपर्ट थेयो होई बहु भेद पढ़ियो कोने केम छुटा पढ़वा कुट मिति जने के हवाई ये पन सिखे होई सब वेद पढ़ियो चार वेद भणियो होई पढ़ि अति मान बढ़ियो है आ बदू भणि भणिन अत्यंत मान वदियो ब्रह्म मुनी घन स्यामके नामकू जोन पढ़ियो तो कच्छून पढ़ियो है गुजरातिनी नानियेवी वारता वारता इकला माटे कवचु आ वाद समझवी बव अगरी जे बोलवी सेल्ली छे बोव अगरी छे सारमसारा प्रोफेसर गंगा नदीमा संध्या समये फरवा निकला ये सरस्मजानु खुस्नुमा भर्यू वातावरन हतु वड़ी चालती हती आ मोटा प्रोफेसर नावमा विजु कोई हतु नई ये कांत भर्यू वातावरन अखी प्रुथवी जानेके नाचती होई आवी रिते संध्या खिलेली कुद्रत अतली अद भूत रिते चारे बाजु पोतानी सोभाने फिलावी रही होई अन येमा नदीना वातावरन मा प्रोफेसर ने थे वात करू पन कोणी जोडे आव भणेलो मानस ने पेलो खारवो तो होडी चलाव नारो येकले तो पने ने हिम्मत करी वात सरू करी के भाई तने अइन्स्टाइन ना थियरी ओफ रियर्टिव इसे विशे कई खबर छे होडी अंकारता पेला खारवाय कई उसाहेब मने येमा कई खबर पड़े नी तमे सुन बोईलान येज खबर पड़ती नथी पछे आगलनी वात तो अरे तने स्विग्णान नी कई खबर नथी साइन्स नू तने कई ग्णान नथी साइब नथी तारी 25 टका जिनगी पाणी मा आतो प्रोफेसर ने टका मुक्वां बढ़े बीजाना टका जेने बोव मुक्तावडी से पर संथे यहने ते एक जम चालू करती दी बोलो नाविक तो विचारो भलो होतो पाचु मोन पड़ू अरे सुँ आगल वात वदिद नहीतो बेचार मिनिटनों गेप पड़ी गयो प्रोफेसर ने बोलवान उमलको बव विग्णान नी वात यहने छोडिन पचि देशनी वात सरू करी तने खबर छे आपणों देश आजात क्या रे थियो केवी रिति आजादी माली कोणे कोणे ए संग्राम मा भागली दो अतो ए सहीदोने ए वीरोने तुँ जाने छे आने कईू सहेब मारा बापुजीनो जन्म आगाममा अभोडी माा थेलू मुरत्यू पन आज नदी मान आज रितिय थेलू मारू पन जन्म थी मुरत्यू सुधिनी यात्रा होडी स्याई क्याई do नाथी मने देश नी खबर नाथी आजादी नी खबर नाथी 5 صन्म नाटो थैयो थोड़ी वार पचिके, तने खबर पड़ी, सुँ, आपड़ा देश मा बहु साड़ा वड़ा प्रधान अपलू सरुस काम करेचे, जन्दन योजनाने, आ योजना, केटली बदी योजना, तारा जेवा खारवाने तो अंबानी जेवा बनावी दे, आने किदु साहेब, किद नहीं जल्दी, सन्नाटो लांबो चायलो, ओड़ी चाले छे, खारवा येनू काम करे, प्रोफेसर मनमा विचारे छे ड्याख, सुँ, पुछूँ आने, कई दिशामा वाद करिव्या नी जोडे, ये मा भै, पवन फुकायो, पाणी हिलोडे चडवा लागियू, नाव डग दगमक थवा लागि, खारवाई कि दू सैब तर्ता आवडे छे, प्रोफेसर के तर्ता न थी आवड़ दू, सैब सोट का जिनगी पाणी मा, ब्रह्म मूनी घन, स्याम को, नाम को जोन पढ़्यो तो, कच्छून पढ़्यो है, सुँ, स्वामी लखी ने गया, साह भयो, उम राह भयो, पत साह भयो, जग सिस नयो है, रागी भयो, बढ़ भागी भयो, वित रागी भयो, वन जाय रहो है, मानी भयो, निर मानी भयो, पर मानी भयो, जस वास लियो है, ब्रह्म मूनी घन, स्याम को, आस्रय, जोन भयो, तो, कच्छून भयो है, साह भयो, मोटो साह थाई अबरुदार प्रतिष्ठीत स्रिमंत बने उम्राह थाई अरे पत्सा मोटो पात्सा येटले सहेंसा मोटो राजा बने जग सीशन नयो है आकी दुनियाने मस्तक नमावती होई रागी भयो बडभागी भयो सब्दो तो जुओ वितरागी भयो वन जाय रहो है बद्धुत थाई मानी भयो नीर मानी भयो आने आउपर तो कल्लाक बेक कल्लाक ओछी पड़े तो टुकमा अपड़े लिये ची ब्रह्मानन्द स्वामी कहा बद्धु करिऊ ब्रह्ममुनी घनस्यामको आस्रय जो न भयो तो कच्छू न भयो है स्वामी रामकृष्ण परमहन सदेव बेठा था एक ग्नानी मानस आविनेने प्रस्न पूछू कि बाबा आपके बारे में बहुत सुना है बड़े सिद्ध हो तो एक बात बताओ क्या क्या आपने अस्टांग योग सिद्ध किया है अस्टांग योग में यम, नियम, आसन तीन तक में पहुँच चुका हूँ चोरियासी आसन अच्छी तरह से कर लेता हूँ क्या आपने चोरियासी आसन की साधना की है योग सास्त्रमा आसनना 84 प्रकार छे 84 लाख योनी जिमा जिव फरे छे एक एक योनीनु प्रतिक सिंबोलिक एक एक आसन छे एकले मा जो वजरासन आवे, कुकुटासन आवे, मयुरासन आवे बराबर मच्यासन आवे माचलीनु प्रतिक, एकले मच्यासन 84 लाख योनी जिमा जीव भरे छे एना प्रतिक रूपे अगरावा अगरी योगनी साजना सारीरिक फिजिकल एकसरसाइज चोरियासी आसन बाबा मैंने चोरियासी आसन पूर्य कर लिये क्या आपको पता है परमांस देव हस्ता हस्ता बोलिया मने तो पंचाहसी मुए आवड़े जे आतम मातु कंजवाबा लाग्यो कि बाबा ओ आसन तो मैं ने सुना ही नहीं है चोरियासी तक ही जानता हूं और इतने ही ऐसा सुना है कौनसा आसन पंचाहसी आप पंचाहसी मुँ आसन कयो अने त्यारे रामकृष्न परमंस यहम बोल्या आ 55 आसन जो नौवडें तो पेला चोरियासी चोरियासी नख्का मां कयू अरी सरन आसन भगवानना चरन मां बेसBen ये ये 58 को आसन ये ये आसन न थिया वड़तुने तो चोरियासी मां भटकात करवा नू पचि बस कुत्रों, बिलाडों, गधेडों, उँट, खुट आवदू ब्रह्म मुनी घन स्यामको आस्रय जोन भयो तो कच्छून भयो है मैं कथामा एक व्योखत वाद करेली पन त्यारे मारी पास ये वस्तू नोती हाजर आजे उन लेने ओचू अजे भाई आपड़े क्यारे क्यारेक सक्भामा सिकंदर निवाद करता बाजन्द सिहर बादसाह येनी वाद खणिवार कथामा करी छे पन आ बादसाहोने पाछो पाड़े वो मुटो बादसाह ब्रह्मानन स्वमेन्या पंग्ति सचोट जेने लागो पड़े अमणानी घटना अक्खु अमेरिका अक्खी दुनिया जाने स्टीव जोव ओनली एड़ एज ओफिप्टी सिक्स चपपन वरस नी उमरे भयंकर बिमारी मा येनों मृत्यू थाई ओस्पिटल मा छेल्ला येने जे सब्दो लख्या जे अत्यंत फेमस आर्टिकल छे ओस्पिटल मा मृत्यू पथारिये सुतेला स्टिव जोवे छेल्लो जे लेटर लख्यो छे छेल्ला जे सब्द छे अत्यी पोप्टिूलारा वर्ड्स सांबढ जो थोड़ा मूँ वाचिस आम तो अंग्रेजी मा वाच्व एना करता हिंदी मा वाच्व थोड़ू थोड़ा एना ओरिजिनल सब्द ही लेली आपड़ा बर वच्चे वच्चे आई रिच पिनेकल अफ सक्षेस इन बिजनेस वर्ड इन अधर्स आइज माई लाइफ इस अ एक वार एपल कंपनी अमेरिका देश नी आवक हती ने एना करता पन एपल कंपनी नी आवक वधार आती खबर छें तमने कहवाई छे 173 जेटला देशो भेगा थाई अन एनी जेटलू रेवेन्यू हतुने एना करता वधार रेवेन्यू 400 अबज डोलर रेवेन्यू कनू हतु एपल कंपनी नों विचारो आज ना बदा अलेक्जेंडर शिकंदर ना केवाई अतली समरुद्धी त्या पोचेलो मानस I read the pinnacle of success in the business world बिजानी दुनिया मा थोड़ा सब्दों अंग्रेजी करता है हिंदी मा एक समय था जब मैं व्यापार जगत की उचाई को छू चुका था लोगों की नजर में मेरी जिन्दगी सफलता का एक बड़ा नमूना बन चुकी थी लेकिन आज खुद को बेहद बिमार और इस बिस्तर पर पड़ा हुआ देखकर कुछ अजीब महसूस कर रहा हूँ इना एक एक सब्दों सामपड़ जो हाँ पूरी जिन्दगी मैंने कड़ी मेहनत की लेकिन खुद को खुश करने के लिए या फिर खुद के लिए समय निकालना जरूरी नहीं समझा जब मुझे काम्याबी मिली तो मुझे बेहद गर्व महसूस हुआ लेकिन आज मोत के इतने करिब पहुँचकर वह सारी उपलब्धिया फिक्की लग रही है येने खबर पड़ी गया माथी कस्चू काम नथी लागवान। असंपत्ति नहीं या ब्रह्मानन समय गणेवन बदु विद्या मले वसुधा मले विधवीद बहुवई भव मले अधिकारनी पदवी मले वली मानिता कहीं काम नथी लागवान। सुन सब्दो लख्या जूँआ। सास्त्रनी वात्मा अने स्टिव जोनी वात्मा सुन फेर। यतलोज फेर अने मोडू समझानूं आपने वेलू समझानूं। अक्खो लेटर वाचवाजे वोच। आज इस अंध्यरे में इन मसीनों में मैं गिरा हूँ। मृत्यूनी पथारी जोईचें तमें। मैं मृत्यू के देवता को अपने बेहद करीब महसूस कर सकता हूँ। आज मन में एक ही बात आ रही है कि इनसान को सांबल जो बद्धा माटे काम लागवी जे। मैं मृत्यू के देवता को अपने बेहद करीब महसूस कर सकता हूँ। मारी आखनी सामें मृत्यू भुएवु मने लागे छेले बस। आज मन में एक ही बात आ रही है। इनसान को जब यह लगने लगे कि उसने अपने भविश्य के लिए परियाप्त कमाई कर ली है। तो मैं पच्चा साइट वर सांती थी जीवी सको एकलू थाई गयू छे, इंसान को जब लगे, यह लगने लगे, कि उसने अपने भविश्य के लिए परियाप्त कमाई कर ली है, तो उसे अपने खुद के लिए समय निकाल लेना चाहिए, तालियो थी वदाव मानस ने, मैं त तो आप पत्रवाच्योंने तेदी उस्ति मने थियू का आ मानस ने केटलू समझान, केटली रियालिटी आ लेटर माझे, फेर येटलो छे, समझाई तो बद्धा ने चे, कोईने वेलून, कोईने मोडू, पण समय होई त्यारे समझी जाई ने, इद्धायों के वाई, समय जत्वरे, पछी तो बद्धा ने समझाई तो, अपने लिए, खुद के लिए समय निकाल लेना चाहिए, और पैसा कमानी की चाहत न रखते हुए, आतलू थाई जये, पछी पैसा ने पाचल न पड़ू जो ये, खुद की खुशी के लिए जिना सरू कर देना चाहिए, या फिर कुछ भी ऐसा जो दिल की तसल्ली दे सके, किसी ऐसे के साथ वक्त बिताना चाहिए, जिसे आप खुशी दे सके और बदले में उससे भी वहीं हासिल कर सके, क्योंकि जो पैसा सारी जिन्गी मेंने कमाया, उसे में साथ लेकर नहीं जा सकता, विचारो, तो तमें The wealth I have won in my life, I cannot bring it with me, what I can bring is only the memories, क्यों सरस लखे चे मानस, आप पैसा, आ संपत्ती कहीं जड़े आवर ना थी, कौन लखे चे या, आकी दुनिया मा सवती वधार एक संपत्ती माटे मेनत करनार ये मानस, आपने बदाने मेसेज आपया चे, समझीजे तो सारी बात, अगर मैं कुछ लेकर जा सकता हूँ, तो वे है सिर्फ यादे, यादे ही तो हमारी अमिरी है, जिसके सहारे हम सुकुन की मोत पा सकते हैं, जोयो, सारू मृत्य मेलव होई तो आएकज रस्तो छे, क्योंकि ये यादे और उनसे जुड़ा प्यार ही एक मात्र एसी चीज है, जो मिलोत का सफर तई करके आपके साथ जा सकती है, आप जहां चाहे इसे लेकर जा सकते है, जितनी उचाई पर चाहे ये आपका साथ दे सकती है, क्योंकि इन पर केवल आपका ही हक है, जीवन के इस मोड पर आकर मैं बहुत कुछ महसुस कर सकता हूँ, जीवन में अगर कोई सबसे महंगी वस्तु है, तो वह सायद डेथ बेड है, क्योंकि आप पैसा फेक कर सांबल जावाक्या, क्योंकि आप पैसा फेक कर किसी को अपनी गाड़ी का ड्राइवर बना सकते है, जितनी मरजी नोकर चाकर अपनी सेवा के लिए लगा सकते हैं, लेकिन इस डेथ बेड पर आने के बाद कोई दिल से आपको प्यार करें, आपकी सेवा करें, यह चीज आप पैसे से नहीं खरिच सकते हैं। आपको हसे ने, तो बापाना हैयामा सांती हसे, सांती, निराते प्राण छुट से, गम्यवाली सान बंगलो हसे, दिकरो आएवो, नथी आएवो, दिकरी यह नथी, कोई ने मारी पड़ी नथी, गया उपड़ी आलो, खबर चेन वाद सांपलीतिन, कितली अधभूद गुर खरी दी सक्सो, प्रेम नथी मली सकतो, पैसा थी, आज मैं यह कह सकता हूँ, कि हम जीवन के किसी भी मोड पर क्यों न हो, उसे अंत तक खुबसूरत बनाने के लिए, हमें लोगों का सहारा चाहिए, पेसा हमें सब कुछ नहीं दे सकता, जोहित में, पूरूस होई कि श्त्री होई, आभूल बद्धाज करे चे, पैसा जारे, प्रधान तत्व बनी जाई छेने, त्यारे बद्धूज खलास थई जाई छे, भूतिक वादनो अर्थ जे छे, मट्रियालिजम एज छे, साचो गनान छे, पैसा करता पदार्थनो महिमा, पदार्थ करता मानस नो महिमा, मानस करता भगवान नो महिमा, आत्रोण स्टेज समझवा जरूरी छे, पैसा बहु गो पण वस्तू छे, पण सवथी छेल्ला मा छेल्लू छेने, आपने हवथी पेल्लू मुकी दिदू छे, अने सवथी महत्वना भगवान ने हवथी निचे नाकी दिदाचे, आको उल्टू करी नाएके, केविरी ते सुखी थसू, जीवन ना कोईपन मोडू पर मानसे आतलू प्रेमनी फसल करो, प्रेमनू वावेतर करो, स्नेहनू वावेतर करो, मेरी गुजारिस है आप सबसे कि अपने परिवार से प्यार करें, बोलो, मेरी गुजारिस है आप सबसे कि अपने परिवार से प्यार करें, उनके साथ वक्त बिताए, इस बेश किमती खजाने को बरबाद ना होने दे, खुद से भी प्यार करें। स्टीव जहुनो अच्छेलो लेटर एकलू सरशने लख्यू छे, अंग्रेजीम आपना लेटर अवेलेबल छे, हिंदी गुजराती बद्धी भासामा छे, तमें वाची सको, उनकेहवा ए मागो छू, मूल साथे जयरे कनेक्शन तुटी जाई छे, त्यार पची गम्मेतली सम्रुद्धी, गम्मेतला वैभव, विलास, अब भोग तो आपने रोग आप पाना, जितला भोग वधेने, इतला रोग वध सेच, रोग थी बचवू होई, तो भोग थी थोड़ा दूर रही है, परमात्माना योगना मार्गमा चालिये, महराज पन आज वाद करेच, बद्धी राजी छे, महराज हम कहे छे, थोड़ी वाद बदले छेवे, सीखे कछो जो कामन होवे, संतो ने संगीत विद्या सिखवानू बव तान चड़ू तो, एपन बिजानू जोईने, एपन पोतानी लाइकात विचार्या विना, एतले आ बद्धी वाद महराजी आव सीखे कछो जो कामन आवे, याकि समझ जब जीय में प्रोवे, तब ताकिते ही करत सहाया, एक अनन्त ही सब्द रहाया सीखे कछो जो कामन आवे, मात्र गोखी राखेलू, अथवा सीखी राखेलू, कई काम नथी लागवानू, शीखेलू ग्नान, मनंद वारा, जैरे जीवमा उत्री जाईने, त्यारेज ते सहाय करे छे, आपने या मन्तव ये चालू करूने, अरी भुगतों एटलो आनन्द सैंबला, वाच्या, सुन केचे, सीखेलू कामन नथी आऴोतू, मनन दवारा, जीवमा उत्री जै, जीवमा उत्र वानी प्रोसेस एकत छे, ग piace, कै, मनन दवारा, जीवमा उत्री जै, तो सहाय करे छे, एकत सब्ध, जयो सांबलो, दादा, एकत सब्ध विवक्षाने आधा आरे अनन्त रूपे रहे छे आ विवक्सा संस्कुरुत सब्द छे संस्कुरुत मानों बोव मुटो विवाद छे जेम के तमें जानों छो आपड़े आतली बधी वात्व करिए अपन कोई आ घंशेम दादानी जेम सभामा इन बेही ही न थी जेतालो नकर बेजन नेम न थे चालो लोया धम मा जतारी एवे आपड़े अस्टीव जो जतारे न बदा जतारे अमार हरीस बाई जोका आवी गया के वायवे अज़े वे आवता था यासीत बगत्तो साधूत छे अड़ आमारे माथे मुंडन थाईज ग्यो छे पूरे पूरु विवक अक्साने आधारे एकले जे बोलनार छे ए और सांभणनार छे ए आपड़ने वच्चे नो जे कॉम्युनिकेसन छे ने येन आधारे सब्द एक नो एक छे पड़िन असर अनेक प्रकार्नी थाईज तमने खबर छे तापड़ी जुनी कथा एक राजाना दरबार मा नट नट नाचवायवा छे राजाने मारी नाखवा माटेक बोमुटु कावत रुकेरू छे दिक्रा नेमचेक बाब गादी छोडतो रथी राजाने मारी नाखवा माटे दिक्राय कावत रुकेरू छे राजाय महिफिल रची ची ची तो रंग रोगान मा मस्त छे इमहिफिल मा नट अने नटी नाचता जाई छिन गाता जाई छित बहुत गई थोड़ी रही अउन नाचे छे बदा गाई छे अने कहवाई छे सब्द एक जतो वारमवारे सब्द रिपीट थाई वारम बारे सब्द प्ले संगित में वही ने बहुत गई थोड़ी रही थोड़ी ओर बजाए नाट अने नटी नाटता जाए अकड़ी गाता जाए अलग लग रिते गाई अलग अलग नुत्य करे लोकोने रंजन थाई पर बद्धा ना वीचार बदला वाला गया आखी रात संसार छोड़ी सन्यास्तरफ जत्तोरियों मारे साधू थे जहुँचे नटने केवानों आसे सुनों तो बहुत गई एले रात बहुँ गई थोड़ी बाके छे छेलो ताल धम-धमारीन थवाद त्यारे है इतली फोम इरित एनुआ केवान से रात पर तो बहुत गई बराबर यह सब्द पेलाय साहंविळो यह ने थी उग भई जिंगी केतली बदी गई छोड़ी दो है केवाई थे के सब्द सांबलनारा बधा हताने पर आकी रात यह सब्द राजाय साहंविळो ने राजा ने पन थिए जिंगी मां बहु आ विलास फेह बहु भभगवया बहुत गई थोड़ी रहिवे थोड़ी जिंगी छे सांतित जिविया हवारे न हवारे राजा नो दीकरान राज्या भिशेक कर दी तो बोलो राजाय मृत्युने घात मा थी बची गयो एकत सब्द अलग अलग जग्याय असर अलग अलग रिते करी अकास मा थी वरस्तु पा पानी सर्पना मुड़ामा जाय तो अला हल विस्त थाई बोलो ये सेम पानी सेरडे मा उत्रे तो मिठो रस थाई पानी एककज पन पात्र प्रमाने एमा थी फळ जुदु जुदु आवे येम सब्द एककज पात्र प्रमाने एनु फळ में आमना किदु नहीं तमने को समझो बोल्वामाई कई चोखु थे ने गरबडगोटन परभू एक वात करित दो चालों कनी बदी कथा बाके से जिदा एक महात्मा जी कथा करे कथा करता करता पला उत्तर भारत मा आजे पन रिवाए कथा वक्ता हो जे भगवर माते के मेवा मिठै लावे वक्ता इवी सरस्मजानी भगवाननी वातों करे पन थोड़ो रसास्वात प्रधा न से ये शामे मिश्री माखणा वुदो आवे ने पची मन आतमा रे नहीं नहीं ये महात्मा जी भगवान की कथा करते करते तनमे हो जाते थे भाव में हो जाते मुख से आवदू सामे जो ये करता हूं तो उसमें उतना दूब जाता हूं कि फिर मेरे मुझे गंगा बहने लगती है मुझे पता भी ने लगता है रोज महात्मा ना मोडा माती गंगा बहने चालू कता लाडो पड़ती हूं कता वहतीन यमा कुए अमेरिका थी गयो होसे छोक्रों येने जू येने त्युका खुल्लो दंभ छे आउँ आउँ दंभ आउँ पाखन बिजे दिवसे पहला महात्मा जी कता करे पची गंगा प कुछ नहीं है माताजी गुजरी गया मारे अस्थी विशरजन गंगा मा करवू तू पन टाइम मलतो नो तो ना गंगा जी गंगा मत प्रगट थे तो माना अस्थी मोडा मत चोखु बोलो चोखु सांबडो और चोखु समझो जीवन मा करवा जीवुचे एकले केचे एकत सब्द होई विवक्षाने आधारे चोक्खु बोलो चोक्खु साम्भळो किधू कसू और साम्भळू कसू आखनू काजल गाले घसियो थाई चे निवुँ चोक्खु सम्झो मैं हमना अधना वाद करी बहु सरस आतो आको एक नातक छे अपना विद्ध्यार्थियो बहु वर्सो पेला करेलू बोलो गुरुजी एक सफ़ामा दरोज वाद करे एक खटको राग जो खटको एक खटको राग जो खटको तो एक भगत खंब्य पटको तम्या खंब्य नाखो जे आओ उछेक एक गोखी राखेलू काम नथी लागवान एनू मनन करिने एनू चिंतन करिने एनू मन्थन करिने जीवमा उतारोशेन एक काम लाग से अमे जे सब्द सिख्या छे ते योग्य समय अमने उप्योगी थाई छे सिख्येलू उग्णान योग्य समय उप्योग मा न आवे तो पच्छीना समय मा सहयता सू करवानू शरीर मा बाह्य इंद्रियो 10 छे आंतरिक जीवनी इंद्रियो 4 छे तले अंतह करन बन्ने मलीने चवद इंद्रियो कहवाई तेमा पन मुख्य स्रवण इंद्रियो आ चवद ने अंदर मुख्य कोण छे स्रवण बद्धानी सर्वात अनी थी थाई स्रवण इंद्रियो सहुनू द्वार छे अचवद ने खोलवानो दर्वाजो कोण छे स्रवण स्रोत्रना देव दिखपाल छे तेनो विशे सांभळवू ते विधी औने निशेद रूप छे विधी एटले तेते इंद्रियना विशे ने ग्रहन करवानी औने भोगवानी आगना निशेद एटले तेते इंद्रियना विशे रस्नो त्याग करवानी आगना विधी थी ग्रहन कराता विशे मा जो मन बराबर बली जाई तो जो तेनो यथार्थ अनुभव थाई औने जो मन ते विशय मा एक रूप थाई ने भढ़ियू न होई तो पक्व यथार्थ अनुभव थातो न थी जो मन तेमा एक रूप थाई ने वारमवार चिंतन रूप अभ्यास मनन करे तो ते विशय तेने साक्सात थाई जाई छे जो यू समझानू काई, श्रवण, पछी मनन, अने पछी निदिध्यास, अने त्यार पछी साक्सात कार, यह खी प्रोसेस महराजया मा समझावी एतले तुम वारम वार कऊँछू, कथा सामबलोच छो, रोज सामबलोच छो, डाइरी राखो, आ कथा याद राखो, कथा लखवान अभ्यास राखो, आ कथा तमने काम लाग से, लाग से, समय आउसे त्यार महराजयसू किदू? जे गनान समय आए, तेर काम नथी लागते गनान नथी, सिखेलू काम नथी लागवानू, मनन करिने उतारे लोह से, यह काम लाग से गुणात्यानन समय बोलिया, कोई आत्म हत्या करवा जतो होई, कुवा मा पड़वा, 200 बक्तरी आवे ने, यह पड़ी न सके, यह बचावी ले, यह वी रित्यावी कथा रोज सांबली असे, स्वामी ना सब्दो, आवी कथा रोज सांबली असे, यह माथी बे सब्दो जिल स्रीहरी आरिते संतो साथे वात करी, पची बोलिया, हवे तमे किर्तन गाव, अम्या वातो थी सब्दानो रंग जमावियो छे, रंग जाम्या सिवाईनू बधू फिकु सुन्य जेवू लागे, जिटला संतो कवी कहवावो छो, ते प्रत्येक चार-चार पदना किर्तन बो त्यार बाद प्रगट स्रीहरी ना प्रेममा मगन थईने प्रेमानंद स्वामी किर्तन बोलिया, त्यारे मसालो प्रगटावी ने लाविया, दिवावाडा काचना जाड लटकावी दिधा हाता, पची चोपदार छड़ी पुकारवा लाग्या, ते समय बधी सबाव भी त्यमनी सुभा एक एक थी अधिक छे, तेनू वर्णन करवानू मने आवडतु नथी, ते धामनी उपमा कोनी साथे आपवी, कारण के आ लोकमा उपमा आप्या जेवी कोई वस्तु नथी, आ लोकना सुर्यने चंद्रमा तो धामना तेज आगल आग्या पतंग्या जिवा देखाई छे, एवो ते धामनो अलोकिक प्रकास छे, ते धामना तेजने भक्तजनो सहजे देखे छे, अने आनंद उल्लास करे छे, प्रगट मुर्ती मा तो एवी अनंद कड़ाव रही छे, तेनो पार कोन पामे, जे श्रीहरी नी मुर्ती प्रगट बिराजती होई, तेमा सामर्थी ओचू वधू देखाई, तेमा काई आश्चरिय थतू नथी, कारण के श्रीहरी नी इच्छा सक्तीज महान बढ़वाली छे, आर्ती करी रहिया पच्छी संतो धुन बोलवाला गिया, श्रीहरी पन उभा थाईने संतो नी साथे धुन करवाला गिया, श्रीहरी सं स्रीहरी ये महान धुन करी, धुन बोलता सर्वने सरिर्नी सुध भुलाई गई, भान भुली गया, तेना थी चवदे भून गाजवाला गिया, धुन थैरे या पची संतो भेला मली ने स्तुती करवाला गिया, तेमा अनन्त देवताव पन भेला मली ने स्तुती करता हाता, स विचारो, आजे घणा प्रस्ण पुछे, साधुने वली दंडवत होई, भगवान छे छता संतों ने पगे लागता विचारो तबुछे, अरे साधुने क्या, मेतो जोया छे, सारा सारा अरी बगतों होई ने, ये अरी बगतों ने दंडवत करे छे, आपड़ामा भावने प्रेम होई तो दंडवत बद्धी जग्या, गुणात्यानन स्वामी के, आपतकाल आवे, सुका घासने दंडवत करजो, स्वामीना सब्द, आपतकाल आवे तो, सुका घासने दंडवत करजो, कारण के एमा पन भगवान बेठा छे, कणकण मा छे तो, एमा थी प्रगड्थे ने भगवान कमारी रक्सा कर सेलो, भाव जो ये, साधूने दंडवत करि ए, साधूने भगवान नी जेमराखिये, भगवान ना जे सारा भक्त होए, येंने अपन भाव ती पगेलाग्ये, थाय तो, dंडवत करिये, अरिते, स्वामिनार नाम नों, बदे जहीजे कार थे गयो, जहीजे कारनो सब्द चारे धंवा बदे व्यापी गयो, इतिस्वी सहजानंद स्वामी सिश्य, सिद्धानंद मुनी विर्चित, स्रीहरी चरित्नाम्रूत सागर्ना, चतुर्थ पूरुमा, स्रीहरीै सत्संगना मोलभूत गुणनों गवरव कहिय अने किर्टन गवडाविया ये नामे अड़तालिस्मो तरंग समाप्त थयो बोलो घनस्यां महराजनी जै स्रीपतिम स्रेधरं सर्वदेवेश्वरं भक्तिधर मात्मजं वासुदेवं हरे माधवं केशवं कामदं कारणं स्वामिनारायनं नेलकंठं भजे